नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया न्यूज के digital platform India news national में और मैं हूं नैतिक राज तिवारी। किताबें हर छोटे बच्चे या बड़े हों या बुजुर्ग, किताबें हर कोई पढ़ना पसंद करता है। बस फर्क यह होता है कि उनके मतलब की किताबें होनी चाहिए। कुछ लोगों को पोयम पसंद है, कुछ लोगों को शायरी पसंद है, कुछ लोगों को फ्रिक्शंस वाले किताबें पसंद है, कुछ लोगों को जनरल नॉलेज। लेकिन इन दिनों एक सोशल मीडिया पर एक किताब का पन्ना काफी ज्यादा वायरल हो रहा है और वो वायरल क्यों हो रहा है उसको भी जान लेते हैं। दरअसल देश में हर जगह देखा जाता है कि दहेज की जो कुप्रथा चल रही है उसको लेकर बहुत सारे एनजीओ तैयार किए गए हैं कि ये कुप्रथा को खत्म किया जाए। बहुत सारे कानून बनाए गए हैं इस कुप्रथा को हटाने के लिए। इन पे अगर कोई अमल लेता है तो उसके ऊपर एक्शन भी लिया जाता है कि अगर कोई दहेज लेता है या दहेज से जुड़ी कोई भी वस्तु का आदान प्रदान करता है तो उस पर एक्शन मोड में सरकार रहती है, या फिर हम कहें जो संविधान में लिखा गया है, जो कानूनी प्रक्रिया है उसमें शामिल। लेकिन मामला तो तब तुल पकड़ा है जब एक किताब में महिलाओं के साथ शादी और उसके बाद दहेज को लेकर कुछ लाइन लिख दिए गए। चलिए जान लेते हैं कि आखिर वो लाइन क्या है और ये पूरा मामला कहां से हवा लिया है। कॉलेज में पढ़ाई जाने वाली एक किताब की तस्वीर इन दिनों सोशल मीडिया पर खूब जमकर वायरल हो रही है। इसके पन्ने पर जो लिखा है वो लोगों को हैरान कर रहा है। दरअसल इसमें शादी से जुड़े दहेज जैसी कुप्रथा के फायदे के बारे में लिखा है। इसे देखकर लोग हैरान हैं कि आखिर ये किताब छात्रों को क्या सीख दे रही है। किताब में दहेज के फायदे कुछ इस तरह लिखे हैं। ये नई गृहस्थी बसाने में मददगार होता है, इसीलिए फ्रिज, टीवी और गद्दों जैसी चीजों को दी जाती है। दूसरे ये लिखा है कि पिता की ओर से बेटी के हिस्से की जायदाद होती है। तीसरे पॉइंट में लिखा है कि अच्छी बात है कि दहेज के बोझ के डर से लोग अपनी बेटियों की शिक्षित कर रहे हैं ताकि उन्हें बेटी की शादी में कम दहेज देना पड़े। इसके बाद चौथे और सबसे विवादित पॉइंट में लिखा है कि दहेज के सहारे बदसूरत लड़कियों की शादी में आसानी होती है। वहीं अगर हम बात करें तो priyanka chaturvedi हैं, शिवसेना नेता और राज्यसभा सांसद priyanka chaturvedi ने ट्विटर पर इस वायरल तस्वीर को शेयर करते हुए लिखा है कि मैं केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान से अनुरोध करती हूं कि ऐसे पुस्तकों को हटाया जाए। दहेज के फायदों को विस्तार से वर्णन करने वाली पाठ्यपुस्तक वास्तव में हमारे पाठ्यक्रम में मौजूद हो सकती है। यह राष्ट्र और उसके संविधान के लिए शर्म की बात है। दरअसल अब इस पूरे मामले में जो है सोशल मीडिया पर सभी लोग एक्टिव हो चुके हैं और इसके साथ ही बहुत सारे सवाल खड़े हो रहे हैं। बहरहाल अब देखने वाली बात है कि कब इस पे प्रशासन एक्शन में आता है और कब इस किताब को हटाने की बात होती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें या फिर आपके मन में इस किताब से जुड़ी कोई सवाल आ रहे हो तो उसे भी जरूर लिखें। धन्यवाद।
ताकि आप तक वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए India News National.